एक दिन अक्षु दौड़ी दौड़ी नायरा के पास आती है और कहती है,
क्या बात है नायरा, तुमने मुझे इतनी जल्दी में क्यों बुलाया?
यार अक्षु, अक्षरा के साथ भी वो हो गया, क्या हम भी वो करें?
देख नायरा, मैं तुझसे इस बारे में कोई बात नहीं करना चाहती, मेरे डुग्गू इस तरह के नहीं हैं।
कहती तो अक्षरा भी यही थी कि उनके नैतिक कैसे नहीं है, लेकिन वो निकले ना। और तुझे क्या लगता है कि मेरे कार्तिक कैसे हैं, लेकिन एक बार ट्राई करने में क्या हर्ज है।
चल तेरी तसल्ली के लिए करती हूँ मैं कॉल।
हाँ जान, क्या बात है, आज काफ़ी समय बाद फ़ोन किया, कहीं फिर से मिलने का इरादा तो नहीं है तुम्हारा? नॉटी गर्ल।
जान, मैं बहुत बुरी प्रॉब्लम में फंस गई हूँ, मैं तुम्हें कैसे बताऊँ? मैं गर्भवती हूँ।
ये तुम क्या बकवास कर रही हो? तुम माँ बनने वाली हो, क्या तुमने प्रिकॉशन नहीं की थी? और वैसे भी ये मेरा बच्चा नहीं हो सकता, ज़रूर ये किसी और का बच्चा होगा। सच बताओ, तुमने कहाँ से मुंह काला करवाया है? और जल्दी से इस बच्चे का अबॉर्शन करवा लो, मैं तुम्हें कुछ पैसे भेज रहा हूँ, और आज के बाद मुझे कॉल मत करना।
नहीं जान, ये बच्चा तुम्हारा ही तो है, मैं किधर जाऊंगी, मेरे से शादी कर लो।
इसके बाद डुगू फ़ोन काट देता है।
अक्षु संभाल खुद को।
अब तुम्हारी बारी है।
हेलो बेबी, कैसी हो? क्या कर रही हो? आज बड़े दिनों बाद मुझे कॉल की।
जान मैं तुम्हें कैसे बताऊं, मैं बहुत बड़ी मुसीबत में फंस गई हूँ। I am pregnant.
क्या ये तुम क्या कह रही हो? अभी मैं जस्ट एटीन का हूँ और मैं एक बच्चे का बाप कैसे बनूंगा? मेरे फ्यूचर का, उसके फ्यूचर का क्या होगा? मैं ये सब कुछ कैसे मैनेज करूँगा? और क्या तुमने प्रिकॉशंस नहीं की थी? अबे यार ये तुमने क्या कर दिया? I am sorry, लेकिन मैं ये हैंडल नहीं कर सकता। मेरी खुद की तो कोई सैलरी है नहीं, मैं पापा से पॉकेट मनी लेता हूँ। मुझे माफ़ कर दो, लेकिन मैं कुछ नहीं कर सकता। मैं फ़ोन रख रहा हूँ।
यार मैंने सारी प्रिकॉशंस की थी, लेकिन मुझे नहीं पता ये कैसे हुआ।
ये सुनकर कार्तिक भी फ़ोन काट देता है। तब अक्षु कहती है,
thank God, हम अभी नाटक कर रहे थे, अगर सच में होता तो। ये तो अच्छा हुआ इनकी सच्चाई हमारे सामने आ गई।
इसके बाद रात को वो दोनों वहीं सो जाती हैं। अगले दिन का दरवाज़ा नॉक होता है। जैसे ही अक्षु दरवाज़ा खोलती है, सामने कार्तिक होता है और कहता है।
नायरा कहाँ है? मुझे उससे मिलना है।
इसके बाद वो नायरा के पास जाता है और उससे कहता है,
नायरा मुझे प्लीज़ माफ़ कर दो, मैं तुम्हारे साथ बहुत गलत किया कल। देखो जो होना था हो गया, मैंने मॉम और डैड से बात कर दी है और उन्हें बता दिया है हमारे रिलेशनशिप के बारे में। वो जल्द ही तुम्हारा रिश्ता मांगने आएंगे और तुम घबराओ ना, इसमें तुम्हारा सिर्फ कसूर नहीं है, मेरा भी उतना ही है। और हम किस तरह से मैनेज कर लेंगे, तुम टेंशन मत लो।
नायरा एक सिंगर थी और स्टेज पर गाना गा रही थी, तभी उसकी आंख में दर्द महसूस होने लगता है और वो फ़ौरन से स्टेज पर गिर जाती है और कहती है, पति देव पति देव मेरी मदद करो। तभी उसके पति कार्तिक कहते हैं, उठो नायरा, अगर तुम ना उठी तो हमारा बहुत सारा नुकसान हो जाएगा, हमें सारे पैसे वापस करने पड़ेंगे। नायरा कहती है, मुझसे नहीं उठा जा रहा पतिदेव। तभी कार्तिक का असिस्टेंट रणवीर एम्बुलेंस को कॉल करने लगता है तो कार्तिक कहता है, वो मेरी पत्नी है, जिए या मरे तुम्हें इससे क्या, एम्बुलेंस को कॉल मत करो। लेकिन ऑडियंस में बैठा कोई शख्स एम्बुलेंस को कॉल कर देता है। नायरा हॉस्पिटल पहुंच जाती है। डॉक्टर कार्तिक से कहता है, आपकी किस्मत अच्छी है जो आप अपनी वाइफ को टाइम पर ले आए, वरना इसकी जान भी जा सकती थी। अब आपको इसकी आंखों की सर्जरी करवानी है, अगर आपने ये सर्जरी ना करवाई तो इसकी आंखें ज़ाया हो जाएंगी। अब कार्तिक कहता है, अरे वाह, ये तो बहुत अच्छा आइडिया है। और वो नायरा के पास जाकर कहता है, नायरा तुम्हारे लिए एक बहुत अच्छी न्यूज़ है, अब हम करोड़ों में पैसा कमाएंगे कि तुम दुनिया की पहली ब्लाइंड सिंगर बनने वाली हो। तभी रणवीर बोलता है, लेकिन डॉक्टर ने तो कहा है। कार्तिक उसे टोकते हुए कहता है, डॉक्टर ने कहा है अब तुम कभी देख नहीं सकती। ये देखकर नायरा रोने लग जाती है। इसके बाद बाहर जाकर कार्तिक रणवीर से कहता है, अगर तुमने नायरा को कुछ भी बताया तो मैं तुम्हारा करियर तबाह कर दूंगा, समझे? रणवीर कहता है जी। इसके बाद नायरा अंधी होकर सिंगिंग करना शुरू कर देती है, जबकि कार्तिक बहुत खुश होता है कि उसे बहुत सारा पैसा मिल रहा है। अभी रणवीर सोचता है कुछ भी हो जाए मैं नायरा की ज़िंदगी बर्बाद नहीं कर सकता, मैं उसे सब सच बता दूंगा। और एक दिन कार्तिक अपनी गर्लफ्रेंड अक्षरा के पास होता है। तभी नायरा रणवीर की हेल्प से वहां पहुंचती है। अक्षरा कहती है, अब तुम क्या करोगे, तुम्हारी वाइफ आ गई है। कार्तिक कहता है, चिल करो, वो देख नहीं सकती। कार्तिक नायरा से कहता है, बेबी तुम्हारे लिए मैं अरेंजमेंट करने बाहर जा रहा हूँ ताकि तुम वर्ल्ड टूर कर सको। ये देखकर नायरा कहती है, कार्तिक तुम कितने अच्छे हो। रणवीर को अंदर से गुस्सा आता है, कितना धोखेबाज आदमी है ये। और कार्तिक अपनी गर्लफ्रेंड के साथ हॉलीडे मनाने बाहर चला जाता है। समय बीतता है और जब वो वापस आता है एयरपोर्ट पर नायरा उसे लेने जाती है। कार्तिक अक्षरा से कहता है, बोलना मत, अब तुम हमारे साथ हमारे घर रहोगी। तभी नायरा अक्षरा से कहती है, अक्षरा तुम पर ये येलो ग्लास बहुत ही ज़्यादा सूट कर रहे हैं। कार्तिक कहता है, क्या मतलब, तुम देख सकती हो, तुम अंधी नहीं हो। नायरा कहता है, मैं अंधी ही थी जो तुमसे शादी कर ली, अब मुझे डिवोर्स चाहिए। तभी अक्षरा कहती है, कार्तिक अब तुम्हारे पास पैसे नहीं रहे तो मैं तुम्हारे साथ रहकर क्या करूँगी, मैं जा रही हूँ। इसके बाद नायरा रणवीर को प्रोड्यूसर बना देती है और कहती है, thanks जो तुमने मुझे सारी सच्चाई बताई और मेरी सर्जरी करवाई। जबकि कार्तिक सड़क पर आ जाता है। दोस्तों आज की वीडियो को आप टेन में से कितने नंबर दोगे, अपनी राय नीचे कमेंट कर दें। अपना बहुत सा ख्याल रखिए।